हलो दोस्तों, Reader Books Club में आपका फिर से सौगत है. आज हम Heal Your Body Book के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिसे लोई से ने लिखा है. Heal Your Body Book हमारे शरीर से जोड़ी बिमारी उसे निपटने के लिए एक फ्रेश और आसान स्टेप बाई स्टेप गाइड है. इस किताब से हमें हमारी particular health challenges को देखने में मदद मिलती है, जिससे हम health problem के possible कारण और एक नया thought pattern बना कर, इसे दूर करने के लिए ज़रूरी information हासिल कर पाएंगे. किताब के जरीया आप अपने health से जोड़े सही फैसले लेने के काभिल बनेंगे, और अपने शरीर को सभी तरह की बीमारियों से दूर रख सकेंगे. ओथर लोई सही ने दुनिया भर में लाखों लोगों को ठीक करने और इंस्पायर करने में मदद की है. उन्हें करीब-करीब 20 साल पहले अपने cancer का पता चला था, और उन्होंने खुद को ठीक करने के लिए body healing methods का इस्तमाल किया था. ओथर बताती हैं कि जिन्दगी के तरफ हमारा perspective और जिस language का हम इस्तमाल करते हैं, वो हमारी बीमारियों का कारण बनता है. उनकी आसान और practical techniques का इस्तमाल करते हुए, आप अपनी खुद की बीमारियों में ऐसे pattern की खोज करके हैरान होंगे, जो आपके बारे में बहुत कुर जाहिर करती हैं, जिनकी मदद से आप अपने आपको ठीक कर पाएंगे. author का main message ये है, कि अगर हम अपने दिमाग से काम करने के लिए तयार हैं, तो लगबक कुछ भी ठीक किया जा सकता है. दुनिया भर के सैकड़ों हजारों लोगों ने इस किताब को पढ़ा है, और इसे एक ज़रूरी reference के रूप में पाया है. I hope आपने चैनल को subscribe कर ही दियाओगा. अगर नहीं किया है तो immediately करते हैं, तो चले फिर इसके बारे में detail में समझते हैं. हमारी power हमारे present moment में है, यहीं है और अभी हमारे दिमाग में. इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कि हमारे पास कितने समय से negative pattern, एक बिमारी, एक खराब रिष्टा, पैसों की कमी या खुद से नफरत है, हमात से ही बदलाव की शुरॉत कर सकते हैं. हमने जिन विचारों को अपनाया है, और जिन शब्दों का हमने बार बार असित्माल किया है, उन्होंने हमारी जिंद्गे और experiences को अब तक बनाया है. फिर भी वो सिर्फ हमारा past है. हम जो सोचना और कहना चुन रहे हैं, वो आज, इस समय, कल, अगले दिन, अगले हफते, अगले महीने और अगले साल उसी तरह की situation बनाएगा. हमारी power हमारे आज के moment में होती है.